ये वीडियो मेरी World War II की जो पूरी सीरीज है उसका एपिसोड नंबर 25 है। इसके पिछले एपिसोड में यानी एपिसोड 24 में हमने बात की कि Japan ने अमेरिका से लड़ाई की क्यों, क्यों एक जो कंट्री इतना दूर है अमेरिका से, इतना छोटा कंट्री है और अमेरिका इतना बड़ा कंट्री है, उससे लड़ाई करने का डिसाइड क्यों किया और Pearl Harbor पे अटैक क्यों किया। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Pearl Harbor के अटैक के जस्ट पहले क्या हुआ और अटैक के दौरान क्या हुआ। कहानी शुरू होती है 26 जुलाई साल 1941 को। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट तारीख है 1941 की, क्योंकि ये वो डेट है जब American President Franklin D Roosevelt ने ये अनाउंस किया कि वो Japan के सारे एसेट्स अमेरिका में फ्रीज कर रहे हैं और जितना भी एक्सपोर्ट होता है अमेरिका से, जिसमें बहुत सारा रॉ मटेरियल है और सबसे इंपॉर्टेंट ऑयल, तेल, जिसकी आवश्यकता थी Japan को, क्योंकि वो अपना एक्सपेंशन मूव कर रहे थे, वो चाइना में लड़ाई कर रहे थे, उनको बहुत जरूरत थी तेल की। रूजवेल्ट ने कह दिया कि तेल अब नहीं मिलेगा Japan को, यानी कि एक झटके में तीन चौथाई हिस्सा जो एक्सपोर्ट करते थे ऑयल, वो सारा ऑयल अब खत्म। बट रूजवेल्ट ने ये एम्बार्गो, ये ऑयल एक्सपोर्ट करना बंद क्यों किया? इसका रीजन ये है कि Japan ने बिल्कुल दो दिन पहले जो फ्रेंच इंडो चाइना का रीजन है सदर्न पैसिफिक में, यानी वियतनाम का जो एरिया है, उसको इन्वेड कर दिया था Japan ने। और बाकी तो ठीक है, बट इस एरिया को अगर इन्वेड किया तो अमेरिका को प्रॉब्लम इसलिए थी क्योंकि उसी एरिया में फिलीपींस भी था और फिलीपींस अमेरिका के कंट्रोल में था। और फिलीपींस के अगर आप थोड़ा और नीचे आए मैप में देखें तो ब्रिटिश मलया जो रीजन था, यानी सिंगापुर और मलेशिया आज की तारीख में, और उसके और साइड में आए तो डच ईस्ट इंडीज यानी इंडोनेशिया, ये भी जो रीजन्स थे ये भी खतरे में थे क्योंकि ये भी अब अमेरिका के एलाइज थे। तो अगर उन्होंने वियतनाम को इन्वेड किया तो ये कंट्रीज भी अब खतरे में थी। इस वजह से उनको और रोकने के लिए Japan को अमेरिका ने डिसाइड किया कि अब हम इनको ऑयल नहीं देंगे। तो जब ये सिचुएशन Japan के सामने आई कि अब उनको ऑयल नहीं मिलने वाला है, तो उनके सामने भाई कुल मिला के दो रास्ते थे। पहला रास्ता ये था कि वो जितना उन्होंने अपना एक्सपेंशनिस्ट मूव किए हैं चाइना में और ये जो वियतनाम में भी घुस गए हैं, उन सारे मूव्स को वो लोग अंडू करें, मतलब छोड़े उसको, पीछे आए और ये सारी ऑक्यूपाइड टेरिटरीज को छोड़ दें। ये करना मतलब एक तरह से अपनी हार मानना है और जितना आपने वॉर एफर्ट अभी तक किया वो पूरी तरह से बेमाना हो जाएगा अगर ऐसा किया तो। जो दूसरा ऑप्शन था Japan के पास वो ये था कि ठीक है, इनको ऑयल नहीं है ना इनके पास, तो इनको क्या करना चाहिए, जो डच ईस्ट इंडीज का जो रीजन है इंडोनेशिया वाला, वहां पे ऑयल बहुत था, तो क्यों ना ऐसा करें कि हम जो अपना जो एक्सपेंशन वाला मूव है, जो हम इतना अटैक कर रहे हैं, उसको और आगे बढ़े लेके और उस इंडोनेशिया के ऑयल फील्ड्स को कैप्चर कर लेंगे, वहां का ऑयल मिल जाएगा, तो वापस हम अपनी लड़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं। ये ऑप्शन ज्यादा खतरनाक था क्योंकि ये ऑप्शन अगर आप लेते हो तो इसका मतलब आप अमेरिका को डायरेक्टली चुनौती देते हो।
बट फाइनली Japan ने यही ऑप्शन चुना। जब ये डिसाइड हो गया कि अब Japan अमेरिका से लड़ाई करने जा रहा है, तो ये बात थी जापानीज कमांडर्स के लिए कि अमेरिका पे लड़ाई करे कहां पे, कहां उन पे अटैक करें और पहला वार कैसे करें। तो अगर आप फिर से मैप में देखेंगे तो पैसिफिक रीजन में जो सदर्न रीजन है वहां पे आपको नजर आएगा कि फिलीपींस जो अमेरिका के अंडर था वो एक ऑब्वियस टारगेट था Japan के लिए। मतलब अगर आपको अमेरिका पे अटैक करना है तो फिलीपींस पे अटैक करो, क्योंकि वहां पे यूएस सोल्जर्स हैं। बट इंपीरियल जापानीज नेवी के जो एडमिरल थे इसोरोकू यामामोतो, उनका मानना कुछ और था। पहली चीज तो ये थी कि वो चाहते ही नहीं थे कि Japan की लड़ाई हो अमेरिका के साथ, क्योंकि वो अमेरिका में थोड़ा रह चुके थे, उन्होंने देखा था कि अमेरिका की बहुत ताकत है, वो एक इंडस्ट्रियल जायंट है, उनके पास बहुत सप्लाईज रहेंगी, तो उनके साथ लड़ाई करना सही नहीं होगा। बट अगर लड़ाई कर ही रहे हैं तो यामामोतो का ये मानना था कि फिलीपींस में हमला नहीं करना चाहिए, हमको हमला करना चाहिए Hawaii में, यानी Pearl Harbor का जो वहां पे उनका जो फ्लीट है उस पर हमला करना चाहिए। तो सारे जापानीज जो बाकी कमांडर्स थे वो कह रहे थे कि हम फिलीपींस में क्यों नहीं हमला कर रहे हैं, हमारे लिए नजदीक है फिलीपींस और वहां पे भी अमेरिकन सोल्जर्स हैं और वो अमेरिका की टेरिटरी है, हमको वहां हमला करना चाहिए। बट यामामोतो का ये मानना था कि आप यहाँ पे हमला कर भी लोगे तो अमेरिका को बहुत डैमेज नहीं होगा, और अगर आपने फिलीपींस में हमला किया तो अपने फिलीपींस, अपनी जो टेरिटरी है उसको बचाने के लिए फिर अमेरिका अपनी फ्लीट भेजेगा, पैसिफिक अपनी नेवी की फ्लीट भेजेगा और वो हमारे अटैक को प्रॉब्लम कर सकते हैं, इंटरफेयर कर सकते हैं। तो अगर हमको मूव करना ही है सदर्न रीजन में, हमको मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया पे अटैक करना ही है, तो हमको पता है कि अमेरिका हम पे अटैक करेगा, काउंटर अटैक, तो उनके अटैक को ब्लंट करने के लिए, यानी उनके अटैक को कमजोर बनाने के लिए क्यों ना हम ऐसा करें कि जिन शिप्स को वो भेजने वाले हैं अटैक करने के लिए, उन शिप्स को ही हम डिस्ट्रॉय कर दें। तो इसको कहते हैं प्री एम्प्टिव स्ट्राइक। मतलब आपके जो दुश्मन, आपका जो दुश्मन है उसको पता भी नहीं है कि आप वहां अटैक करने वाले हो, उसके अटैक करने के पहले ही वो जिस जगह से अपना अटैक लॉन्च करने वाला है उसी को आप डिस्ट्रॉय कर दो। इस वजह से यामामोतो का ये ब्रेन चाइल्ड था, उसका ये प्लान था कि हमको फिलीपींस में नहीं Pearl Harbor पे अटैक करना चाहिए, क्योंकि वहां पे उस समय अमेरिका की पैसिफिक फ्लीट की ज्यादातर शिप्स वहीं पे थी। ये प्लान सुनने से जितना इंटरेस्टिंग, जितना ऑडेशियस, जितना बोल्ड लगता है, उतना ही ये खतरनाक था, क्योंकि आज के जमाने में अगर आपको बहुत लंबी फ्लाइट करनी है तो आपके पास ऐसे प्लेन्स आ चुके हैं जो लंबी लंबी फ्लाइट, क्रॉस अटलांटिक फ्लाइट कर सकते हैं, पैसिफिक रीजन को पूरा क्रॉस कर सकते हैं। बट पहले के जमाने में ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी। तो अगर आपको जाके Pearl Harbor पर अटैक करना है तो अगर आप इतना प्लेन यहां से भेजेंगे अपना, तो वहां पे जाएगा, बॉम्बिंग करके वापस नहीं आ पाएगा, इतनी रेंज होती नहीं थी पहले प्लेन्स की। तो आपको नेवी को लेके जाना पड़ेगा, आपकी शिप्स जाएंगी, एयरक्राफ्ट कैरियर वहां जाएंगे, और वहां जब बहुत नजदीक आ गया Pearl Harbor के, तब यहां से आपके प्लेन्स आपके शिप से टेक ऑफ करेंगे, वहां बॉम्ब करके वापस आएंगे। इसका मतलब अगर आप पूरी फ्लीट डिस्ट्रॉय करने जा रहे हो Pearl Harbor में, इतने सारे, इतनी सारी जहाज हैं वहां पे, इतने प्लेन्स हैं, तो ये बहुत बड़ा अटैक होने वाला था। इसके लिए आपको बहुत सारी शिप्स चाहिए, क्योंकि आपको इतने सारे प्लेन्स को लेके जाना है। तो अगर आप इतने सारे शिप्स को एक साथ पैसिफिक में मूव कर रहे हो इतने दूर तक, ये Japan से लेके यहाँ तक Pearl Harbor तक पहुँचने की जर्नी बहुत लंबी थी, 10-12 दिन लगते थे। तो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए था कि आप इतने सारे शिप्स को लेके प्रशांत महासागर के खुले एक्सपेंस में आप अगर चल रहे हो तो आप ये बस होप करते हो, आप प्रे करते हो कि भाई हमको कोई देख ना ले, क्योंकि किसी ने अगर देख लिया, किसी शिप ने देख लिया, किसी छोटी मोटी शिप जो सर्वेलेंस कर रही है, किसी रिकॉन एयरक्राफ्ट ने अगर देख लिया कि भाई यहाँ पे इतनी सारी शिप्स एक साथ आ रही हैं, तो आपका सारा प्लान वेस्ट हो जाएगा और उनको पता चल जाएगा कि आप उनके ऊपर अटैक करने वाले हैं और वो रेडी हो जाएँगे और शायद काउंटर अटैक कर दें। तो इस वजह से ये बहुत ज्यादा जरूरी था कि ये सीक्रेटली बिना किसी को पता चले ये Pearl Harbor के पास इतनी सारी शिप्स लेके पहुँच जाए जापानीज नेवी। ये तो सारी कहानी हो गई कि जापानीज लोग अटैक की तैयारी कर कैसे रहे थे। अब बात करते हैं दूसरी तरफ की, यानी अमेरिकन की। Pearl Harbor में जो उस समय कमांडर इन चीफ थे उनका नाम था हस्बैंड ई किमेल, और उनको ये बताया गया था कि आप रेडी हो जाओ क्योंकि Japan के साथ बहुत टेंशन चल रही है, कभी ना कभी कोई ना कोई एक्शन जरूर होगा Japan के साथ। बट वो Pearl Harbor में था और उसको ये था कि Pearl Harbor में तो अटैक नहीं होगा। और एक्चुअली वॉशिंगटन से उसके जो सीनियर्स थे उसने भी उसको Pearl Harbor को अटैक होने की ऐसा कुछ बताया नहीं था। और इसके बहुत बहुत ऑब्वियस रीजन था, क्योंकि Pearl Harbor अगर आप देखो तो वो धरती से बहुत दूर है। एक तरफ Japan, एक तरफ अमेरिका, और बीच में एक छोटा सा आइलैंड है Hawaii का, वहां पे एक छोटा सा Pearl Harbor है। तो इतना दूर है जमीन से कि आप सोच ही नहीं सकते हो कि यहाँ पे कौन अटैक करने के लिए आएगा, क्योंकि वहां पे अटैक करना मतलब इतनी सारी शिप्स को लेकर जाना है, फिर वहां से एयरक्राफ्ट लॉन्च होंगे, तो ये बहुत ही मुश्किल है। ज्योग्राफिकली बहुत ही अच्छी जगह पे था Hawaii. दूसरी बात, Pearl Harbor का एक और एडवांटेज था कि Pearl Harbor का जो वो जो पूरा हार्बर है वो शैलो हार्बर है, यानी वहां पानी की गहराई बहुत ज्यादा नहीं है, और इस वजह से जितनी भी शिप्स होती हैं Pearl Harbor में उन पे टॉर्पीडो अटैक्स नहीं हो सकते थे। उसका रीजन ये है कि देखिए, टॉर्पीडो अगर आप प्लेन से गिरा रहे हो, एक प्लेन ऊपर से आता है टॉर्पीडो प्लेन, उसे ड्रॉप किया टॉर्पीडो, तो टॉर्पीडो बहुत बहुत भारी वेपन होता है, वो हल्का नहीं होता। तो जब पानी में गया तो पानी में गिरने के बाद बहुत गहराई तक वो जाता है, पहले गहराई तक जाता है, उसके बाद धीरे धीरे उठता है अपने टारगेट की तरफ आगे बढ़ने के लिए। तो अमेरिकन को ये भी था कि टॉर्पीडोज वो लॉन्च करेंगे अगर शैलो वाटर्स में तो शिप्स पे हिट ही नहीं करेंगे, क्योंकि वो इतनी गहराई नहीं है यहाँ पे पानी की। बट इसका भी जापानीज लोगों ने कुछ तोड़ निकाला हुआ था। ऑब्वियसली उनको पता था कि अब जब वो Pearl Harbor पर अटैक करने ही वाले हैं तो उनको पता था कि ये ये हार्बर शैलो है, तो उन्होंने अपने टॉर्पीडोज में एक एडजस्टमेंट किया था, एक नए डिजाइन के उन्होंने टॉर्पीडोज बनाए थे जिसमें उन्होंने और टॉर्पीडो के ऊपर एक फिन लगा दिया था लकड़ी का, जिसकी वजह से जब वो पानी में गिरेगा टॉर्पीडो तो वो बहुत नीचे नहीं जाएगा, तुरंत ऊपर आ जाएगा और फिर अपने टारगेट की तरफ बढ़ सकता है। तो शैलो वाटर्स में काम करने वाले टॉर्पीडोज जापानीज लोगों ने तैयार कर लिए थे। यूएस नेवी के एडमिरल किमेल ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली थी, क्योंकि उनको बताया गया था कि जो भी जापानीज अटैक होगा वो सदर्न पैसिफिक के रीजन में होगा, यानी मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया, फिलीपींस के रीजन में। तो अगर Pearl Harbor की जो फ्लीट है उसकी जरूरत पड़ेगी बाकी लोगों को सपोर्ट करने के लिए, सदर्न पैसिफिक रीजन में अटैक को करने के लिए, उनको ये नहीं था कि उनको अपने आप को डिफेंड करना पड़ेगा। बट जो दूसरी तरफ यूएस आर्मी जो वहां पे जो बेस था उसका जो चीफ था जनरल शॉर्ट, उसको ये बात डर लग रही थी कि अगर जापानी लोगों से हमको खतरा है तो भाई इस आइलैंड पे ज्यादातर जो पॉपुलेशन है वो जापानीज लोगों की है, ज्यादातर उसमें जो लोग थे वो जापानीज एंसेस्ट्री के थे। तो इसको ये था जनरल शॉर्ट को कि अगर हमारे बेसिस पे इन्हीं लोगों ने हमला कर दिया तो, तो इसीलिए इस चीज से बचने के लिए उसने क्या किया, उसने ऑर्डर दिया कि भाई जितने भी प्लेन्स हैं हमारे पास उन सारे प्लेन्स को तुम टारमैक पे ले आओ, यानी रनवे पे ले आओ, और वहां एक साथ सारे प्लेन्स को लाइन बाय लाइन सटा के खड़ा कर दिया कि अगर प्लेन्स कहीं और रखेंगे हम लोग तो उन पे हमला हो सकता है, तो क्यों ना हम रनवे पे रख दें और सारे प्लेन्स पे फिर हम दिन रात निगरानी कर सकते हैं। बट इसी का कुछ बिल्कुल उल्टा प्रभाव पड़ा जब Pearl Harbor का अटैक हुआ। तो जापानीज लोगों ने, यामामोतो ने एक्चुअली ये एक्सपेक्ट किया था कि वो शायद कोई ना कोई उनको डिटेक्ट कर लेगा पानी में, इतनी 10-12 दिन की जो जर्नी है इतनी सारी शिप्स के साथ वो अनडिटेक्टेड नहीं कर पाएंगे। बट सब लोगों का ये जो डर था कि उनको कोई पकड़ लेगा, कोई देख लेगा, ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। और जब एकदम पास पहुंच गए वो लोग Pearl Harbor के, लगभग 300 मील जब दूर थे, तब इन्होंने किया कि अब हमारी शिप्स यहां पहुंच चुकी हैं, अब हम अपने एयरक्राफ्ट को लॉन्च करेंगे। तो 6 दिसंबर 1941 तक ये शिप्स सारी पोजीशंस पे आ चुकी थी, उनके एयरक्राफ्ट रेडी हो चुके थे और अब उनको इंतजार था अगले दिन 7 दिसंबर 1941 का, जिस दिन संडे था। तो संडे को सुबह लगभग 8 बजे के आसपास आइलैंड के पास एक यूएस नेवी का एक रडार यूनिट था, वहां पे कुछ 2-3 रडार ऑपरेटर्स बैठे थे। उन्होंने देखा कि रडार पे दिखाई पड़ रहा है कि बहुत सारे प्लेन्स एक साथ आ रहे हैं। तो उसको ऑब्वियसली लगा कि क्योंकि उनको आदत होती है एक दो प्लेन्स देखने की, बट जब इतने सारे प्लेन्स एक साथ देखेंगे ऑब्वियसली आप हैरान होंगे। तो उसने अपने सीनियर को बताया कि भाई मैं तो देख रहा हूँ कि बहुत सारा मूवमेंट दिख रहा है यहाँ पे। तो उसके सीनियर ने कहा कि नहीं, ये हमारे ही बी सेवनटीन प्लेन्स हैं, ये मेन लैंड से आ रहे हैं या फिर ये अपने नेवी के प्लेन्स होंगे, इग्नोर करो। और ये जो उन्होंने वार्निंग इग्नोर की थी, ये एक्चुअली जापानीज प्लेन्स थे जो Pearl Harbor पे अटैक करने के लिए आ रहे थे। आप सोचिए कि उनके सामने होके भी वो इस बात को पहचान नहीं पाए कि अब जापानीज उनके ऊपर अटैक करने वाले हैं। अगर उन्होंने ये देख लिया होता तो Pearl Harbor तैयार होता जापानीज प्लेन्स के लिए। जापानीज प्लेन्स में जो बॉम्बर यूनिट थी उनका जो कमांडर था उसका नाम था फुजिता मुत्सुओ। जब उसने देखा कि Pearl Harbor अब साइट में आ गया है तो उसने अपनी दूरबीन लगाई, बाइनोकुलर्स में से देखा कि पूरा मौसम साफ है और कहीं कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है। संडे सुबह का टाइम है और सारी शिप्स आराम से अपने हार्बर पे हैं, प्लेन्स हैं, कोई भी आकाश में एक भी प्लेन नहीं है उनको रोकने के लिए। तो उन लोगों के एक्सपेक्टेशन के बिल्कुल बियॉन्ड था ये। उन्होंने उम्मीद नहीं की थी कि इतना अनप्रिपेयर्ड होंगे अमेरिकन्स। तो उसने तुरंत अपनी जो फ्लीट है, जापानीज फ्लीट को, शिप्स को उसने रेडियो किया, तोरा तोरा तोरा, ऐसे बोल के उसने सिग्नल दिया। तोरा मतलब होता है टाइगर, और ये एक कोड वर्ड था ये बताने के लिए अपनी फ्लीट को कि हमने पूरी तरह सरप्राइज अचीव कर लिया है, कोई भी शिप तैयार नहीं है, कोई भी हवा में प्लेन नहीं है, हमारा ये अटैक ना सिर्फ सक्सेसफुल होगा बल्कि हमारी जो हमने एक्सपेक्ट की थी कि कैजुअलिटी जितनी होंगी उतनी कैजुअलिटीज भी नहीं होंगी, इतनी अच्छी तरह से हमने सरप्राइज अचीव कर लिया। फिर फाइनली वो घड़ी आ गई जब जापानीज लोगों ने अपना अटैक शुरू किया। टाइम था सुबह आठ बजे। जापानीज प्लेन्स का सबसे पहला टारगेट था एयरफील्ड्स और जितने भी वहां प्लेन्स खड़े हैं उनको डिस्ट्रॉय करना, क्योंकि उनको पता था जब वो अपनी सारी स्ट्राइक शुरू करेंगे तो तुरंत इनके प्लेन्स हवा में आके इन लोगों को रोकने की कोशिश करेंगे, डिफेंड करेंगे अपने आप को, तो पहले प्लेन्स को डिस्ट्रॉय कर दो। तो जब वो एयरफील्ड्स के पास पहुंचे बॉम्बर्स, तो उन्होंने देखा कि भाई यहाँ तो सारे प्लेन्स लाइन से लगे हुए हैं, पार्क किए हुए हैं आराम से। इसी वजह से जो जनरल शॉर्ट ने जो टारमैक पे प्लेन खड़े कर दिए थे, उस स्टेप की वजह से एक झटके में कुछ सेकंड्स के अंदर सैकड़ों प्लेन्स जापानीज लोगों ने डिस्ट्रॉय कर दिए। जब जापानीज बॉम्बर्स ने इस बात को इंश्योर कर लिया कि अब इनके प्लेन्स टेक ऑफ नहीं कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर दिए एयरफील्ड, उसके बाद उन्होंने मेन जो इनका टारगेट था बैटलशिप्स और एयरक्राफ्ट कैरियर, उनकी तरफ रुख किया। वो हार्बर के पास आए और उन्होंने देखा कि भाई लाइन से यहाँ पे सारी बैटलशिप्स, क्रूजर्स बंधे हुए हैं, लगे हुए हैं, और फिर उन्होंने वहां पे बॉम्बिंग करना शुरू किया। और उसके बाद टॉर्पीडो प्लेन्स आए। जापानीज टॉर्पीडो प्लेन्स ने अपने ये जो अलग तरह के जो टॉर्पीडोज थे उनको ड्रॉप करना शुरू किया और एक एक करके वो शिप्स को लगने लगे। बहुत सारी शिप्स डैमेज हुई, बट सबसे बड़ा जो डैमेज हुआ था वो था यूएसएस एरिजोना को। इस शिप में आके जब बॉम्ब ड्रॉप हुआ तो वो जाके लगा कहां पे, जो उस शिप का जो जहां पे वेपन्स पूरा रखते हैं, जो मैगजीन वाला एरिया था, वहां जाके बॉम्ब लगा और इतना भयानक एक्सप्लोजन हुआ था कि लोग कहते हैं कि शिप हल्की सी पानी में उछल गई थी। इतनी भारी शिप होती है, उसमें मतलब हजार लाखों किलो का उसका वजन होता है, वो हवा में उछल गई थी। और उसके अलावा बहुत सारी बैटल शिप्स और क्रूजर्स को उन्होंने बुरी तरह डैमेज किया। बहुत सारी शिप्स एक्चुअली वहीं पे हार्बर पे डूब गई थी। जापानीज अटैक कुल मिला के तीन वेव्स में होने वाला था। पहले एक वेव जाएगी, उसके बाद एक और उसके बाद एक। बट जो पहली वेव थी उन्होंने कंप्लीट सरप्राइज अचीव किया था, पर जब सेकेंड वेव आई इनके प्लेन्स की तो उन्होंने देखा कि नहीं, अब ये लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, अमेरिकन फायर कर रहे हैं, तो इस वजह से जो थर्ड वेव थी इन्होंने कैंसिल कर दी, थर्ड वेव गई ही नहीं। और एक्चुअली सेकेंड वेव भी बहुत इफेक्टिव नहीं हुई थी क्योंकि तब तक अमेरिकन लोगों ने फायर करना शुरू कर दिया था, वो अपने आप को डिफेंड करने लग गए थे। ये जो पूरा अटैक है ये लगभग एक घंटा पंद्रह मिनट तक चला।
और इस अटैक में अमेरिका ने 19 शिप्स को गवाया, जिसमें से 8 बैटल शिप्स थी। उसके अलावा 300 से ज्यादा एयरप्लेन उनके डिस्ट्रॉय हो गए और 2403 लोगों की जान गई और हजार से ज्यादा लोग घायल हुए। इतना डैमेज करने के बाद भी जापानीज लोगों के लिए यह अटैक पूरी तरह इफेक्टिव नहीं था, क्योंकि पहली चीज उन्होंने शिपयार्ड्स को, रिपेयर शॉप्स को और ऑयल डिपो को डैमेज ही नहीं किया था, उनको डिस्ट्रॉय नहीं किया था। और इसकी वजह से क्या हुआ, जब इतना जब वो अटैक करके गए तो जो रिपेयर का काम है वो जल्दी हो पाया, क्योंकि उन्होंने उन जगहों को बॉम्ब ही नहीं किया था। और जो दूसरी बात है जो ज्यादा प्रॉब्लम की साबित हुई जापानीज लोगों के लिए बाद में, वो ये था कि जब वो प्लेन्स ये आए Pearl Harbor में तो उन्होंने देखा कि यहाँ पे एक भी एयरक्राफ्ट कैरियर है ही नहीं। उन्होंने बॉम्बिंग शुरू की, अपना पूरा मिशन करके जब वो वापस लौटे उनको कहीं पे भी यूएस के एयरक्राफ्ट कैरियर नजर ही नहीं आए। उसका रीजन ये था कि पूरे इत्तेफाक की बात है कि 7 दिसंबर को ही ये तीनों एयरक्राफ्ट कैरियर उस समय हार्बर पे थे ही नहीं। ये तीनों बाहर गए हुए थे किसी ना किसी एक्सरसाइज के लिए या किसी काम के लिए, बट वो लोग हार्बर पे नहीं थे और इसी वजह से ये तीनों एयरक्राफ्ट कैरियर पूरी तरह इंटैक्ट बच गए। और ये जो गलती है ये जापानीज लोगों को बहुत भारी पड़ी। Japan के यामामोतो भी इस बात को जानते थे कि ये जो उन्होंने तीन एयरक्राफ्ट कैरियर जो डिस्ट्रॉय नहीं किए, इसकी बाद में बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। और बिल्कुल ऐसा हुआ, क्योंकि सिर्फ छह महीने के अंदर ये एयरक्राफ्ट कैरियर यूज हुए बैटल ऑफ मिडवे में, और उस लड़ाई में Japan को मुंह की खानी पड़ी थी। इसके बारे में मैं आपको आगे वाले एपिसोड में बताऊंगा, बट अभी के लिए ये Japan का अटैक एक बहुत बड़ा सक्सेस माना जा रहा था और यूएस के लिए बहुत बड़ी हार थी, क्योंकि उन्होंने ये एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि Pearl Harbor पर अटैक कर देंगे, और इस सरप्राइज की वजह से वो लोग पूरी कंट्री शॉक में थी। और रूजवेल्ट ने फिर एक बहुत आइकॉनिक स्पीच दी थी कांग्रेस में कि हम पे इस तरह से चालाकी से अटैक किया गया है, हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, बट इसका हम जवाब देंगे। और सारी जो अमेरिकन जनता है वो एक साथ यूनाइट हो गई कि अब हम लोग लड़ाई में उतरेंगे। क्योंकि Japan के लिए जो मेन मकसद था इस अटैक का वो ये था कि वो यूएस की जो पैसिफिक फ्लीट है Pearl Harbor में उसको डिस्ट्रॉय कर दें, ताकि वो सदर्न पैसिफिक का जो रीजन है वहां पे Japan मूव कर पाए और सिंगापुर, मलेशिया के रीजन्स को, डच ईस्ट इंडीज को और फिर फिलीपींस को भी कैप्चर कर पाए। तो उस प्लान के साथ आगे क्या हुआ इसके बारे में मैं अगले एपिसोड में बताऊंगा आपको। अगर आप Pearl Harbor के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मैं एक बुक रिकमेंड करूंगा आपको। उस बुक का नाम है Pearl Harbor from infamy to greatness. उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। उसमें आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे एक एक वेव आई और कितने प्लेन्स डिस्ट्रॉय हुए और क्यों जनरल शॉर्ट का जो ऑर्डर था प्लेन्स को रनवे पर रखने का वो क्यों इतना बुरी तरह, इतना लीदल साबित हुआ अमेरिका के लिए। और इस वीडियो का जो अगला एपिसोड है, जो नेक्स्ट एपिसोड है सीरीज का, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।